Hey, what's up guys, welcome to this video और आज की इस वीडियो में मैं 5 best laptop under 30,000 रुपीज की list लेके आया हूँ इस list में आपको 5 best laptop suggest करूँगा जो आप अभी 30,000 रुपीज के अंदर खरीच सकते हैं लेपटोप खरीचने से पहले जो है बहुत सारी चीज़े देखनी होती है जिसे कि उसकी processing power, display, upgrading option, connectivity, user experience and after service तो इन सभी चीजों को ध्यान में रखके जो मैंने list को तयार किया है ताकि आपको एक best value for money laptop मिले और इस list मैंने सभी user को ध्यान में रखके बनाया तो आप एक college student हो या फिर office या फिर home use के लिए laptop देख रहो या फिर कोई heavy user, gaming के लिए भी laptop देख रहो तो इन सभी के लिए laptop जो आपको इस list के अंदर मिल जाएगा पर आप चाहो तो इस list जो है मेरी website geek में 12 पे भी चेक कर सकते हो क्योंकि वहाँ पे list जो मैं हर week update करता हूँ प्लस वहाँ पे आपको सारे lowest price buying option भी मिल जाएंगे तो चलिए अब यहाँ पे जो है जल्दी से देख लेते हैं कि कौन-कौन से best laptop है जो आप आप ही 30,000 रुपीज के अंदर खरीच सकते हो तो सबसे बिले 6 नंबर पर है access viewbook X507 US जिसकी price इंडियन मार्केट में 26,000 से 27,000 रुपीज के अंदर रहती है और फिलाल आपको paytm इसमें जो एक्स्टा 2,000 रुपीज का cashback भी provide कर रहा है जो इस laptop को एक बहुत अच्छा value फर्मरी option बना देता है इस laptop को हर एक user को ध्यान में रखके जो है design किया गया और especially youngster को ध्यान में रखके जो इसे बनाया है तो ये काफी compact है और साथी साथ काफी stylish and premium feel देता है एक अच्छी quality plastic build के साथ हमारा ये laptop आता है अब main feature की बात करें तो इसमें आपको 15.6 इसकी 108P की full HD display मिल जाती है जिसकी quality और color production काफी अच्छा है और plus display जो है matte है तो आपको reflection भी जो इसमें कम मिलेगा और कह सकते है कि इस price range के जो दूसरे laptop है उसके compare में इसकी display quality काफी अच्छी है प्रोसेसर की बात करें तो आपको इसमें 2 GHz block speed वाला Intel Core i3 7th generation प्रोसेसर मिल जाता है और साथ में 4GB RAM और 1GB HDD Drive हलाकि अब market में आपको इस price range में Ryzen 5, Ryzen 3 या 8th generation Core i3 प्रोसेसर का option है तो 7th generation जो है थोड़ा सा outdated लगता है लेकिन फिर भी ये 25,000 रूबिस की price को justify करता है और 7th generation daily use के लिए जैसे की office work, browsing, entertainment, purpose के लिए जो है enough है आगे आपको इसमें प्रे-install Windows 10 भी मिल जाता है और साथ में security के लिए आपको fingerprint sensor भी मिल जाता है तो overall जो ही एक बहुत अच्छा entry-level laptop है अगर आप एक office user हो या फिर student हो और एक stylish compact size laptop देख रहे हो जो आपके daily use को easily handle कर ले प्लस एक अच्छी battery life और एक अच्छी display quality के साथ है तो आप इस laptop को खरीच सकते हो आगे 5th number पे है HP 15Q-DY3004AU जो के Ryzen 3 processor के साथ आता जिसकी lowest price buying link आपको नीचे description पे मिल जाएगी डिजाइन की बात कर रहे तो HP की जो traditional design है वही इसके अंदर भी है sparking black color और texture finishing के साथ एक premium feel आपको इस laptop से मिल जाता है इसके बाद processor की बात करे तो आपको इसमें AMD का Ryzen 3 processor मिल जाता है तो इसके लिए आपको इसमें जो है integrated Vega 3 GPU भी मिल जाता है जो के आपकी काफी help कर देगा बश्टील में gaming और heavy multitasking use के लिए आपको Ryzen 5 recommend करूँगा आगे बात करें तो आपको इसमें 4GB DDR4 RAM और 1TB की SDG drive मिल जाती है और RAM को जो आप 16GB तक upgrade भी कर सकते हो आपको इसमें M.2 SSD drive भी install कर सकते हो इसके लाब आप Windows 10 के साथ आपको इसमें सारे जरूरी connectivity option मिल जाते है जिसके हम एक laptop में जरूरत होती है तो साथ में एक अच्छी decent battery life लेकिन इसमें आपको जो है full HD display नहीं मिलती है जो इसका एक down point बोल सकते हो लेकिन कोई नहीं भले full HD display नहीं है लेकिन display की quality काफी अच्छी है तो औरल अगर आप एक laptop खरीदना चाहते हो जो के decent performance प्रोवाइड करे हो और एक classy look और एक अच्छी build quality के साथ आए जो आपके daily multitasking use को easily handle कर ले तो आप इस laptop को खरीच सकते हो लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा multitasking use करना है तो इस laptop से अच्छा option आपको आगे मिल जाएगा फॉर्थ नमबर पहल लेनो आइडियापेट 330 जिसकी starting price है रूपीज 25,000 यह total 2 variant में available है जिसमें से एक Ryzen 3 processor के साथ आता है बहुत अच्छी नहीं है लेकिन फिर भी आपको इसमें full HD display मिल जाती है डिस्पले की quality ठीक है बहुत अच्छी नहीं है लेकिन price की साब से कह सकते है की अच्छी है और एक बात की Ryzen 5 वाला जो variant है उसमें आपको full HD display नहीं मिलती लेकिन उसमें भी और एक variant अवेलिबल है जिसमें आपको full HD display मिल जाती है तो मैं उसकी भी लिंक आपको नीचे description पर प्रोवाइट कर दूँगा प्रोसेसर की बात करें तो आपको इसमें Ryzen 3 और राइजन 5 का option मिल जाता है दोना ही प्रोसेसर काफी अच्छे है नॉर्मल यूज के लिए Ryzen 3 जो है highly enough है लेकिन बहुत ज़्यादा है अगर आपका heavy use है या फिर कोई gaming या फिर graphic creator work है तो आपको Ryzen 5 के साथ जाना चाहिए इसके support के लिए आपको 4GB RAM और 8GB RAM का option मिल जाता है और 1TB HDD drive मिल जाती है बजेट प्रेंडली फ्राइश्टेक के साथ तो डेफिनेटल आप इस laptop को खरीच सकते हूं थर्ड नंबर पर है डेल वेश्टरो 3478 जो के एक 14-inch compact size notebook है जिसकी starting price रूपिज 27,500 के आसपास रहती है डिजान की बात करें तो यहाँ पे ज्यादा कुछ यहाँ पे आपको 14-inch screen मिल जाती है जो के इसको काफी compact बनाती है तो ओफिस user और frequent आवल के लिए एक बहुत अच्छा option बनेगा प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे आपको इंटल का लेटेस 8-Generation Core i3 प्रोसेसर मिल जाता है जो के 2.5 GHz clock speed के साथ आता और यह 3.4 GHz तक boost भी हो सकता है जो के काफी powerful प्रोसेसर है easily day-to-day casual multi-tasking use को handle कर लेगा और इसका जो integrated GPU है और previous generation से काफी better है तो आप इसमें graphic rated work भी जो है कर सकते हो इसके लब आपको इसमें 4GB RAM और 1GB SDG dry मिल जाती है RAM को जो आप 16GB तक upgrade भी कर सकते हो और security के लिए आपको यहाँ पे fingerpiece sensor भी मिल जाता है आपको इसमें जो है कोई full HD display नहीं मिलती जो इसका एक आप down point बोल सकते हो लेकिन कोई नहीं display की quality वैसे तो काफी अच्छी है और सायद latest processor provide करने के वैसे यहाँ पे हमको full HD display provide नहीं कर पाया बाकि 14 inch screen और latest processor के वाज़े से आपको इसमें decent battery life मिल जाती है तो और अगर आपको 14 inch compact size laptop चाहिए latest and powerful processor के साथ तो यह एक ideal option है या फिर आप Asus VioBook 14 के साथ भी जा सकते हो जो के थोड़ा महिंगा है लेकिन बहुत अच्छा option है second number पे है Asus X505Z जो के अगें दो वेरियंट पे अवेलिबल है एक Ryzen 3 और एक Ryzen 5 मैं highly recommend करता हूँ कि आप अभी Ryzen 5 वाला वेरियंट खरीदे क्योंकि अभी यह काफी कम प्राइज में खरीदने को मिल रहा तो यह एक बहुत अच्छी value for money deal होगी डिजाइन की बात करें तो बाकी वियो बुक लैप्टॉप की तरह यह भी काफी stylish and good looking है brush metal finishing के साथ काफी अच्छा premium feel देता है और यह previous वियो बुक सीरिज से काफी slim and compact भी और काफी lightweight भी है display की बात करें तो आपको इसमें 108P की full HD display मिल जाती है एक अच्छी brightness और color production के साथ processor के लिए आपको इसमें Ryzen 5 और Ryzen 3 का option और 4GB DDR4 RAM और 1TB HDD drive का option मिलता है और आप इसमें जो हालक से M2 SSD drive भी install कर सकते हो इसके लाव आपको इसमें pre-install Windows 10 और सारे जरूरी connectivity option मिल जाते हैं including USB Type-C तो overall जो ही laptop सभी यूज़ के लिए एकदम perfect है आप इसे office use, study purpose या फिर normal use के लिए तो खरीदी सकते हो लेकिन powerful processor और Vega 8 GPU होने के वज़से आप इसे heavy multitasking use या फिर gaming purpose के लिए भी जो है खरीद सकते हैं अब finally first number पे है Acer Aspire 3 जो के दो variant में available है एक आपको Ryzen 5 processor के साथ मिलता है और दूसरा आपको Intel के latest 8th generation Core i3 processor के साथ आप इन में से कोई भी अपने use के हिसाब से खरीद सकते हो और अगर आप gaming और graphic related work के लिए laptop देख रहे हो तो आपको Ryzen 5 के साथ जाना चाहिए Otherwise आपको Intel Core i3 8th generation processor के साथ जाना चाहिए इसके लबाद दोनों ही laptop में आपको Full HD 108B की display मिल जाती है और pre-install Windows 10 भी मिल जाता है और processor की support के लिए आपको यहाँ पे 4GB DDR4 RAM और 1TB HDD drive में जाती है और आप इसमें अलग से M2 SSD drive भी install कर सकते हो RAM को 16GB तक upgrade भी कर सकते हो और अगर आप gaming के लिए अगर इसी use करने वाला है तो at least आपको RAM को 8GB तक upgrade करना चाहिए और SSD भी install करना चाहिए ताकि AAA title game और heavy multitasking यूज आप इजिली कर पाओ बैटरी वेकप की बात करूँ तो नॉर्मल यूज पर आपको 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 फोर आउती की battery lab ये laptop प्रोवाइट कर देता है जो के decent है Toral जो ही एक budget friendly price tech के साथ बहुत अच्छा और powerful laptop है जिनको एक कम price में performance oriented laptop चाहिए multitasking work के लिए, graphic rated work के लिए, gaming के लिए तो उनके लिए जो ही बैस्ट option है तो बस ये थी मेरी best laptop under 30,000 रुपीज की list में उमीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से काफी hell मिली होगी लेकिन अगर आप फिर भी कोई question हो आपको तो जो आप मुझे लीचे comment के जरीए पूच सकते हो मैं जितनी जल्दी हो सकते हैं आपको replay देनी की कोशिश करूँगा अगर आपको इस वीडियो जो है पसंद आओ तो प्लीज इस वीडियो को जो है लाइक कीजिए शेर कीजिए और ऐसे टेकनोजी की दुनिया से अगर जुड़े लेना चाहते है तो प्लीज मैं इस चैनल को जो है subscribe कर दिए चलिए फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ त